So hello students, welcome to my YouTube channel Math Mavens. I am sumit bansal. Last lecture, lecture 5 में हमने लिमिट्स का कॉन्सेप्ट पढ़ा था, limit of a function at a point A in one variable. Okay, so अब जो है ये एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन हमने पढ़ी थी। सो एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन क्या थी वो मैं यहाँ पे, अ, बता देता हूँ आपको, एक बार यहाँ पर लिख लेते हैं हम। एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन क्या थी हमारी, for any epsilon there exist delta greater than 0 such that f of x minus L is less than epsilon whenever, whenever x minus a is less than delta। और जो इसका एक्सप्रेशन था हमने लिखा था वो था limit x tending to a f of x and this is equals to L। तो अगर फंक्शन की limit x tending to a पर L है तो उसके लिए एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन हमारी ये है। तो इसका यूज़ करके हमें यहाँ पर लिखा हुआ है यूजिंग एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन, ये दो एग्जाम्पल हमें प्रूफ करने हैं कि इनकी limit ये होगी। सो क्लियरली ये जो पॉइंट है ये मेरा ए पॉइंट है, ये जो है वो L है, और ये जो है क्या दे रखा है हमें, फंक्शन दे रखा है, ठीक है। और ये जो है हमारा x है ही वेरिएबल, ठीक है। तो हमें शुरू कैसे करना है, जैसा कि मैंने बताया, तो शुरू करते हैं। For any epsilon, for any epsilon हम कह रहे हैं कि एक ऐसा डेल्टा हम देंगे ढूंढ के जो कि एप्सिलॉन पे डिपेंड करेगा और ग्रेटर देन होगा ज़ीरो से। यहाँ पे एप्सिलॉन भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि एप्सिलॉन पर डिपेंड करेगा डेल्टा। और हम देखेंगे भी, लास्ट क्वेश्चन हमने देखा था लास्ट लेक्चर में एप्सिलॉन आ रहा था वहाँ पे। तो ये डेल्टा क्या होगा ये हम लास्ट में बताते हैं, ठीक है। तो फॉर एनी एप्सिलॉन हम एक डेल्टा ढूंढ के देंगे सच that क्या होना चाहिए, f of x minus L जो है वो लेस देन एप्सिलॉन होना चाहिए, है ना। सो इसको लेस देन एप्सिलॉन दिखाएंगे। कब दिखाएंगे, लेके क्या चलना है हमें, whenever what is the given condition, zero से ऑब्वियसली ग्रेटर देन होगा एक्स माइनस ए, और ए हमें क्या गिवन है, ज़ीरो, लेस देन होगा डेल्टा से, यानी कि मोड एक्स हम लेके क्या चल रहे हैं, less than delta. Whenever mod x is less than delta then this value should be less than epsilon. And what is this value, what is f of x, f of x is x sin x minus में L, what is L, 0, so it is equals to mod x into sin x, Modulus of sine one upon x, ठीक है, लिख सकते हैं इसे। और अभी भी यहाँ पे देखो इक्वालिटी है, मैंने इनइक्वालिटी में इसे चेंज नहीं किया है, ठीक है, इक्वालिटी हमारे पास यहाँ है। सो अब क्या होगा, अब हम सभी जानते हैं हमें क्या गिवन है, फंक्शन साइन, क्या गिवन है, साइन फंक्शन गिवन है, और जो साइन एक्स होता है उसका मोड हमेशा लेस देन और इक्वल वन होता है। ये हमने देखा था एग्जाम्पल भी कि जो साइन की जो रेंज होती है वो माइनस वन से वन होती है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, लेस देन और इक्वल्स टू वन होगी। यहाँ पर एंगल कुछ भी हो मैटर नहीं करता, जब साइन फंक्शन की value less than equals to one है, तो ये हमारा पूरा का पूरा जो है वो क्या हो जाएगा, लेस देन इक्वल्स टू, इसकी जगह वन लिखोगे, so modulus x into one. और ये जो है मोड एक्स, मोड एक्स हम लेके किससे लेस चल रहे हैं, डेल्टा से, तो लेस किससे लेके चल रहे हैं, डेल्टा से। हमें यहाँ पर f of x minus L जो है ये लेस देन दिखाना था एप्साइलन से, और दिखा क्या दिया, डेल्टा से लेस, तो डेल्टा को अगेन क्या चूज़ कर लो, एप्साइलन के इक्वल, तो हम लेके क्या चलेंगे, डेल्टा इक्वल्स टू एप्साइलन, तो हमारा प्रूफ हो गया, ठीक है। तो अब तक जो दोनों एग्जाम्पल हमने देखे उन दोनों के अंदर ही हमारा जो डेल्टा है वो इक्वल ही आ रहा है एप्साइलन के, ठीक है। और आई थिंक इस सेकंड वाले में भी इक्वल आएगा। तो हम कोशिश करेंगे कि एग्जाम्पल हम ऐसा ले लें, जब टू वेरिएबल करेंगे तब उसमें हम देखेंगे कि डेल्टा किस टाइप से एप्साइलन पे डिपेंड करता है। कभी हो सकता है आपका डेल्टा आ जाए एप्साइलन बाई फोर, कभी हो सकता है आपका डेल्टा आ जाए epsilon upon two upon something k, k जहाँ पर कोई भी एक कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो ये सब डिपेंड करेगा कि फंक्शन कैसा दिया है, तो वो हम देखेंगे उसमें। सो अभी ये क्वेश्चन और देखते हैं इसी टाइप से एप्साइलन डेल्टा को यूज़ करके। L H L R H L always use कर सकते हैं हम, ठीक है। तो जिस क्वेश्चन में नहीं यूज़ कर सकते कोशिश करो एप्साइलन डेल्टा को यूज़ करने की। सो फॉर एनी एप्साइलन हम क्या कह रहे हैं, एक ऐसा डेल्टा हम देंगे ढूंढ के जो कि पॉजिटिव होगा, ऑब्वियसली एप्साइलन पे डिपेंड करेगा। एक ऐसा डेल्टा हम देंगे सच that क्या होगा, f of x minus L दिखाएंगे लेस देन एप्साइलन, ठीक है। कब दिखाएंगे, जब कंडीशन क्या लेके चलेंगे हम, when ever, तो यहाँ मैं लिखता हूँ लेके क्या चल रहे हैं, whenever x minus a is less than delta. So मैंने इसमें बताया नहीं, ये आपका क्या है, एल है, ये आपका क्या है, एफ ऑफ एक्स है, जो ए पॉइंट होता है उसकी जगह ए लिखा हुआ है और एक्स हमारा है ही वेरिएबल, ठीक है। सो एफ ऑफ एक्स, तो x minus a less than लेके चलेंगे डेल्टा से, क्योंकि ए की जगह पर ए लिखा हुआ है, आर्बिट्री पॉइंट है ये, कोई fix point you can say, a belongs to R, कोई एक फिक्स पॉइंट हमें दे रखा होगा, चेंज तो खैर नहीं होगा बार बार। So what is f of x? F of x is equals to a x square minus a square upon x minus a and minus L, L क्या है, टू ए। सो मैंने आपको बताया था अंदर जो भी आपके पास एक्सप्रेशन होगा कोशिश करो इस पूरे को चेंज करने की इसकी टर्म्स में, ठीक है। इसकी टर्म्स में चेंज कर लोगे तो इस डेल्टा को ऑलवेज यूज़ कर सकते हो और आप निकाल सकते हो इसको डेल्टा की वैल्यू एप्सिलॉन की टर्म्स में। तो यहाँ भी आप ऊपर क्या यूज़ कर सकते हो, x square minus a square को क्या लिख सकते हो, एक्स प्लस ए और एक्स माइनस ए, अपॉन में क्या है एक्स माइनस ए, माइनस में क्या है टू ए। सो ये इक्वल किसके हो गया, ये कैंसिल हो गए दोनों, यहाँ पर ए है, यहाँ पर माइनस का टू ए है, क्या बचेगा एक्स माइनस ए, और एक्स माइनस ए आपको पता है लेस देन है किससे, डेल्टा से। तो देखो इस एग्जाम्पल में भी डेल्टा आप क्या चूज़ कर सकते हो, एप्सिलॉन के इक्वल चूज़ कर सकते हो। अब क्योंकि आपने इसको एप्सिलॉन के इक्वल लिया था यहाँ पर, तो ये जो चीज़ है ये आपको बुक्स में पहले ही लिखी हुई मिलेगी कि इस एप्सिलॉन के लिए आप ये डेल्टा चूज़ करो। अब वो डेल्टा क्यों चूज़ करना होता है ऐसा, उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न आपको यहाँ पर आके पता चलता है इस स्टेप के अंदर, ठीक है। तो और क्वेश्चन करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा, कोई इशू नहीं है इसमें। तो ये हमारा यहाँ पर दोनों के दोनों क्वेश्चन जो है आई थिंक आपको क्लियर हो गए होंगे, और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं था जो आपको ना समझ में आए। तो एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन जो है ऑलवेज हम इस टाइप से यूज़ कर सकते हैं इसमें। और हम इसके अंदर एग्जाम्पल देखना चाहें तो आई थिंक एक हम इसमें ओके आई थिंक मैं इसमें एक आपको थ्योरम करवा सकता हूँ जो कि आपके लिए यूज़फुल रहेगी थोड़ी। वो थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है, let me write down. Limit of a function, limit of a function is always unique, limit of a function is unique. ये आपको प्रूफ करना है कि जो limit होती है फंक्शन की वो क्या होती है, यूनिक होती है, ठीक है। तो आपको प्रूफ क्या करना है, जो limit है फंक्शन की वो क्या होती है, यूनिक होती है। यूनिक का मतलब क्या होता है, यूनिक का मतलब है कि एफ ऑफ एक्स अगर एक्स टेंडिंग टू ए है तो एफ ऑफ एक्स किसी एल पर अप्रोच होगा, है ना। तो हम इसका प्रूफ देखते हैं कि प्रूफ किस टाइप से करेंगे। सो हम यहाँ से देखते हैं इसका प्रूफ क्या होगा। तो देखो सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा इसने प्रूफ करने के लिए बोला क्या है। हमें प्रूफ करना है कि limit f of x x tending to a जब होता है तो ये इक्वल होता है किसी एल के। ऐसा नहीं है कि ये एल के भी इक्वल है और ये एल डैश के भी इक्वल है। अगर ऐसा होगा तो ये दोनों हमेशा आपस में इक्वल होंगे। अगर ये इक्वल नहीं हुए तो limit ये होगी ही नहीं फंक्शन की, ठीक है। यानी कि limit हमेशा यूनिक होगी। तो हम क्या करेंगे, इसको प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो प्रूफ क्या होगा इसका, देखो तो हम क्या करेंगे, हम इसको एज ए कॉन्ट्राडिक्शन प्रूफ करेंगे। हम एज्यूम करेंगे let let Limit of a function, let limit of f of x is L and L dash at x equals to a. किसी एक पॉइंट पर बताना है हमें। तो मैंने मान क्या लिया कि x पर limit जो है फंक्शन की वो L भी है और L डैश भी है। That is limit of f of x x tending to a is equals to L and limit x tending to a f of x is equals to L dash. यही मतलब हुआ। और हम क्या मान के चल रहे हैं कि दोनों इक्वल नहीं है, L dash is not equals to L two. इसका मतलब क्या है कि इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ डिस्टेंस है, इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ डिस्टेंस है जो कि पॉजिटिव डिस्टेंस है, ठीक है। तो L माइनस एल डैश का जो मॉड्यूलस है वो क्या है इसमें, ग्रेटर देन ज़ीरो। तो इसमें L माइनस एल डैश जो है उसके बीच में कुछ ना कुछ डिस्टेंस होगा, तो ये कोई किसी एक वैल्यू के इक्वल होगा। वो वैल्यू हम क्या एज्यूम करके चलेंगे, वो वैल्यू हम किसके इक्वल लेके चलेंगे, वो हमको पता चलेगा एंड में कि हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, ठीक है। तो एक बार के लिए इसको मैं छोड़ देता हूँ। तो हम मान के क्या चल रहे हैं कि L इक्वल नहीं है L डैश के, और लास्ट में जब इसको मानेंगे तो ये हमारा आ गया। अब इसको सोल्व करेंगे जब आगे तो हमारे पास एक कॉन्ट्राडिक्शन मिल जाएगा, तो वो कॉन्ट्राडिक्शन क्या होगा उसे देखते हैं। तो सबसे पहले अगर limit फंक्शन की L के इक्वल एक्स टेंडिंग टू ए पर, तो ये इम्प्लाई क्या करता है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये है फॉर एनी एप्सिलॉन हमें एक डेल्टा मिलेगा। अब क्योंकि यहाँ पर दो limit है तो मैं इसको लिख देता हूँ डेल्टा वन, तो हमें एक ऐसा डेल्टा वन मिलेगा such that f of x minus L जो है वो लेस देन एप्सिलॉन होगा whenever whenever x minus a is less than delta. और फिर ये क्या इंप्लाई करेगा यहाँ से, for any epsilon, for any epsilon एक मिलेगा हमें delta two greater than zero such that f of x minus L dash less than होगा एप्सिलॉन से whenever x minus a less than delta two. तो जस्ट मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ डेफिनेशन जो हमने limit की बताई थी, ठीक है, by epsilon delta definition of limit. तो बाई डेफिनेशन ये दोनों इंप्लाई हो गए हमारे पास, ये एल एल डैश यूज़ कर रहे हैं, delta two delta one use कर रहे हैं। और यहाँ पर देखो ये दोनों सेम लिखे हुए हैं एक्स माइनस ए। तो यहाँ पर देखो मैं यहाँ थोड़ा सा लूप बताता हूँ कि इसके अंदर लूप क्या है। एक, एक इसमें लूप ये है, हम क्या कह रहे हैं कि x minus a less than delta one है and x minus a less than delta two है। सपोज इसकी वैल्यू पॉइंट वन है, तो कहने का मतलब x minus a point one से लेस है, और इसकी वैल्यू ज़्यादा मान लो कुछ या कम ले सकते हो, एक ही बात है।
ठीक है। तो इसकी वैल्यू आप सपोज कर लो, इसकी वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट टू, तो x minus a point one से भी कम है, पॉइंट टू से भी कम है। तो कहने का मतलब क्या है, ओवरऑल आप कह सकते हो कि x minus a point one से भी कम है बस, ठीक है। यानी कि इन दोनों को यूज़ करने के बजाय सिर्फ आप एक ही यूज़ कर लो, और आपने चूज़ कौन सा करा इन दोनों में, मिनिमम, कि अगर पॉइंट वन से कम है तो पॉइंट टू से तो कम होगी होगी ऑब्वियसली। तो कहने का मतलब क्या है, हम यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं। क्या चूज़ कर सकते हैं उसको देखते हैं, और हम ऐसा क्यों कर रहे हैं वो भी हम देखेंगे, क्योंकि हमें एल माइनस एल डैश को यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पर क्या लिखता हूँ, मैंने बोला है कि choose minimum of delta one and delta two, इन दोनों में जो मिनिमम है उसको चूज़ कर लो और उसे बोल दो डेल्टा से डेल्टा। तो यहाँ से आप क्या कह सकते हो, तो अब हम कह सकते हैं कि एफ ऑफ एक्स माइनस में एल लेस देन एप्सिलॉन होगा and f of x minus में एल डैश जो है वो भी लेस देन एप्सिलॉन होगा। कब होगा, व्हेन एवर, ये ई रह जाता है इसमें हर बार, whenever x minus a is less than delta. And what is this delta, this delta is minimum of this delta one and delta two. तो कहने का मतलब क्या है, पहले ये f x minus L epsilon से लेस होता था जब ये डेल्टा वन से कम होता था, ये लेस देन होता था जब ये डेल्टा टू से लेस होता था। बट अब हम कह रहे हैं कि इन दोनों में से जो भी है मिनिमम, इसमें और इसमें, उन दोनों को मैंने बोल दिया डेल्टा जो मिनिमम आएगा। तो अगर मिनिमम डेल्टा है तो ये चीज़ हमेशा ट्रू होगी, है ना। डेल्टा टू हमने मिनिमम चूज़ करा है तो डेल्टा टू जो इक्वल हो सकता है किसके, डेल्टा वन के, उससे लेस होगा, और सिमिलर डेल्टा टू के लिए। तो हमारे पास यहाँ पर सेम एक ही चीज़ आ गई यहाँ पे, ठीक है। अब क्या होगा, अब हम लेके क्या चले हैं, एल माइनस एल डैश, ठीक है। अब शुरू करते हैं एल माइनस एल डैश से। हमें दिखाना है कि इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो कुछ भी नहीं आएगा, ज़ीरो आएगा, ये हम दिखा सकते हैं। So L minus L dash modulus, ये डिस्टेंस क्या होगा, इस एल माइनस एल डैश में हम ऐड कर देते हैं एफ ऑफ एक्स और माइनस कर देते हैं एफ ऑफ एक्स, ये सेम चलता जाएगा आपका सारा का सारा, whenever x minus a is less than delta. So अब इसको आप लिख सकते हो लेस देन और इक्वल्स टू, यहाँ से एल ले लो, यहाँ से ये माइनस एफ एक्स ले लो, तो L minus f x plus यहाँ पर क्या रह गया ये चीज़, sorry modulus, modulus f x minus L dash, इसे भी हम क्या लिख सकते हैं, f x minus L plus f x minus L dash. अब हम लेके क्या चले थे, हम लेके चले थे कि ये भी एप्सिलॉन से कम है, ये भी एप्सिलॉन से कम है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर हम लिख सकते हैं यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि ये भी लेस देन एप्सिलॉन है और ये भी लेस देन एप्सिलॉन है। यहाँ से यहाँ जाने पे मैंने यूज़ क्या करा है, हमने यूज़ किया है कि mod of a plus b जो है वो लेस देन इक्वल होता है किसके, mod a plus mod b के। ये सभी इनइक्वालिटी जानते ही होंगे। सो ये मेरा लेस देन आ गया किससे, टू एप्सिलॉन के। किसके लेस आ गया, टू एप्सिलॉन से। अब यहाँ जो एप्सिलॉन है ये एप्सिलॉन क्या था, ऊपर चलते हैं वापस, ये एप्सिलॉन क्या था, ये जो एप्सिलॉन है ये हम कुछ भी चूज़ कर सकते हैं। For any epsilon, for any epsilon हमें डेल्टा वन डेल्टा टू मिलेंगे और इसके लिए हमें एक डेल्टा भी मिलेगा। तो ये एप्सिलॉन कुछ भी चूज़ कर सकते हैं। तो मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि इस डिस्टेंस को हम कुछ एज्यूम करेंगे, तो आपको जो एप्सिलॉन चूज़ करना है यहाँ पे, आपको जो एप्सिलॉन चूज़ करना है यहाँ पे, उस एप्सिलॉन को क्या चूज़ करो, टू एप्सिलॉन इक्वल्स टू ये, यानी कि एप्सिलॉन को चूज़ करेंगे हम L minus L dash upon two. ये एप्सिलॉन हम चूज़ करें अगर तो डेल्टा वन डेल्टा टू मिलेंगे, क्योंकि limit हम एज्यूम कर रहे हैं। तो कहने का मतलब क्या है, डेल्टा हम एप्सिलॉन हमने ये चूज़ कर लिया, तो अब एप्सिलॉन की वैल्यू हम क्या रख सकते हैं यहाँ पे, एप्सिलॉन की वैल्यू क्या रख सकते हैं, one by two L minus L dash. क्योंकि हमने ये एप्सिलॉन चूज़ करा है, क्यों चूज़ करा है, क्योंकि हमें लाना है कॉन्ट्राडिक्शन, और कॉन्ट्राडिक्शन क्या आ गया, ये वैल्यू और ये वैल्यू तो इक्वल होती है, बट हम क्या कह रहे हैं कि लेस देन होती है। ये वैल्यू और ये वैल्यू आनी क्या चाहिए थी, इक्वल, बट ये क्या आ रहा है कि ये इससे लेस होगा, ये बात गलत है। तो यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, एक कॉन्ट्राडिक्शन। हमें क्या मिल रहा है, कॉन्ट्राडिक्शन। क्यों मिल रहा है, क्योंकि हमने जो एज्यूम किया था वो गलत है। That is we have assumed wrong. हमने क्वेश्चन मार्क तो क्या लगाए, हमने इसको प्रूफ ही करा है, ये हमने बता दिया है कि जो हमने एज्यूम किया है वो गलत है। तो एज्यूम क्या किया था, एज्यूम आपने किया था कि एल इक्वल नहीं है एल डैश के, उनके बीच में कुछ डिस्टेंस होगा। तो अब हमारा कंक्लूजन क्या निकल गया कि हमने जो एज्यूम किया है वो गलत है। तो सही बात क्या होगी, सही बात क्या होगी, सही बात ये होगी कि एल और इक्वल हो गए एल डैश, यानी कि limit जो है हमेशा वो क्या होती है, यूनिक होती है। ठीक है, तो ये आपका प्रूफ कंप्लीट हो गया। अगर कोई डाउट रहे तो दोबारा इसको वीडियो को देखो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आएंगे एक एक स्टेप, कैसे डेफिनेशन यूज़ करके हम प्रूफ कर रहे हैं। जो अच्छे प्रूफ मुझे लगेंगे और वो मैं आपको बताऊंगा इसमें। ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि प्रूफ नहीं करेंगे, प्रूफ करेंगे हम इसमें, कोई चक्कर नहीं है। सो अभी के लिए जैसा कि आप देख सकते हो बैटरी भी लो हो गई है हमारी, इस टेक्नोलॉजी की। हमारी बैटरी तो फुल है अभी, और पढ़ा सकते हैं आपको। खैर, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much, see you in next video. आज हमने क्या कर लिया, एक प्रूफ कर लिया, दो हमने एग्जाम्पल कर लिए। नेक्स्ट लेक्चर में आई थिंक मैं आपको थोड़ा और आगे ले जा सकता हूँ। अगर आपको ये अच्छे से समझ आ गया है तो ही नेक्स्ट वीडियो देखना, वरना मत देखना। सारा पहले का क्लियर करो, फिर नेक्स्ट वीडियो पे जाओ तो अच्छे से समझ में आएगा। टू वेरिएबल के अंदर हम लिमिट्स सीखेंगे। किस में सीखेंगे? टू वेरिएबल में सीखेंगे। अभी हमने काम किया है किसमें? वन वेरिएबल में, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर में हमारा यही टारगेट है। नेक्स्ट limit लिख दिया मैंने, नेक्स्ट लेक्चर, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे limit in two variable. Okay, so thank you for your time, see you in next class, thank you.